जय हिंद दोस्तों। चलिए दोस्तों बात करते हैं इस एक और क्वेश्चन के बारे में। इस क्वेश्चन में क्या कहा गया है, the angle of depression and elevation of a wall 11 metre high from the from the top and the bottom of a tree are 60 degree and 30 degree respectively, what is the height of the tree. यानी एग्जामिनर ने क्या किया, मुझे कहा कि 11 मीटर की बिल्डिंग दे रखी है मुझे और मुझे एक ट्री दे रखा है और कहा है कि ट्री के टॉप से जो इसका एंगल है वो कितना दे रखा है आपका, 60 डिग्री दे रखा है, और इसके बॉटम से जो एंगल दे रखा है वो आपका 30 डिग्री दे रखा है आपका। और एग्जामिनर से पूछा है कि भाई इसकी पूरे की हाइट क्या है, ट्री की हाइट क्या है। तो ये तो मुझे पता है कि ये 11 है तो ये भी मेरे पास में 11 हो जाएगा। तो इसका मतलब है कि इस ट्राइंगल को अगर मैं यूज़ करूँगा तो ये मेरे पास में 90 होगा, ये मेरे पास में 60 होगा। जो 30 के सामने वाली साइड होती है उसको अगर मैं रूट थ्री से मल्टीप्लाई करूँ तो वो क्या 60 के सामने वाले आती है, यानी कि ये तो मेरे पास में वैल्यू पता लगी कितनी, 11 और रूट थ्री आ गई है। अब ये देखो ये वाला इस ट्राइंगल के अंदर देखूँ तो ये 30 हो जाएगा, ये मेरे पास में 90 हो जाएगा। जो 30 के सामने वाली साइड होती है अगर उसको रूट थ्री से मल्टीप्लाई करूँ तो वो 60 के सामने वाले आ जाएगी, यानी कि 33 आ जाएगा। और इस दोनों को मैं अगर प्लस करूँगा तो पूरी हाइट मेरे पास में कितनी, 44 मीटर आ जाएगी। यानी कि ऑप्शन जो बी होगा वो इस क्वेश्चन का करेक्ट होगा। आई होप आप सभी को ये क्वेश्चन समझ में आया होगा। जय हिंद, जय।